नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में यूनिवर्सल पेंशन योजना लागू। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देश के बाद यूनिवर्सल पेंशन योजना लागू कर दी गई है। बता दें, सामाजिक सुरक्षा योजना के तहत संचालित पेंशन योजनाओं को सरल बनाया गया है। एपीएल और बीपीएल कार्ड की बाध्यता समाप्त कर दी गई है। योजना की खास बात यह है कि अब 60 वर्ष से अधिक आयु के सभी वृद्धजनों को पेंशन योजना का लाभ मिलेगा, बशर्ते आवेदक करदाता न हो। सरकार ने गरीब, निःशक्त और निराश्रित, जिनमें विधवा, एकल परित्याग महिलाएं भी यूनिवर्सल पेंशन स्कीम का लाभ ले सकेंगी। बता दें, यूनिवर्सल पेंशन योजना के लाभुकों को एक हज़ार रुपये महीने की पाँच तारीख को प्रति माह उनके बैंक खाते में मिलेगी। मौसम विभाग की माने तो शाम ढलते ही तापमान में गिरावट दर्ज की जा रही है। बता दें, राज्य में अगले तीन से चार दिनों में रात के तापमान में दो से तीन डिग्री की गिरावट की भी संभावना है। बंगाल की खाड़ी में बना कम दबाव का चक्रवाती क्षेत्र आंध्र प्रदेश के ऊपर कम दबाव के क्षेत्र के रूप में बना हुआ है, जिसका असर झारखंड समेत आसपास के राज्यों में भी देखने को मिल रहा है। बता दें, 17 नवंबर का अधिकतम तापमान 26 डिग्री, वहीं न्यूनतम 14 डिग्री सेल्सियस रहेगा। नई बहाली में कम होगा शिक्षकों का वेतनमान। राज्य में प्राथमिक शिक्षकों की नियुक्ति में बड़ा बदलाव किया जा रहा है और प्राथमिक शिक्षकों की नियुक्ति नए वेतनमान में होगी, जो पूर्व के वेतनमान से कम होगी। साथ ही अब प्राथमिक शिक्षक अब सहायक अध्यापक कहलाएंगे। वर्तमान में प्राथमिक स्कूलों में कार्यरत शिक्षक इंटर प्रशिक्षित या स्नातक प्रशिक्षित शिक्षक कहलाते हैं। बता दें, राज्य सरकार प्राथमिक शिक्षकों की नियुक्ति नियमावली में यह संशोधन करने जा रही है। इसका प्रस्ताव विभागीय मंत्री जगरनाथ महतो की स्वीकृति के लिए भेजा गया है। भारत न्यूजीलैंड मैच को लेकर बड़ी खबर, सौ फीसदी दर्शकों की अनुमति। रांची के जेएससीए स्टेडियम में होने वाले भारत न्यूजीलैंड दूसरे टी ट्वेंटी मैच को लेकर बड़ी खबर है। बता दें, सौ फीसदी दर्शकों को स्टेडियम में प्रवेश की अनुमति दे दी गई है। यानी उन्नीस नवंबर को होने वाले रोमांचक मैच में पूरे पचास हज़ार दर्शक स्टेडियम में मौजूद रहेंगे। बता दें, झारखंड सरकार ने कोरोना महामारी को देखते हुए पहले 50 प्रतिशत क्षमता के साथ ही दर्शकों का स्टेडियम में प्रवेश की अनुमति दी थी, लेकिन मुकाबले के तीन दिन पहले फैंस को बड़ी राहत देते हुए पाबंदी हटा ली है। जामताड़ा में बुजुर्गों का एकाकीपन दूर करने के लिए ओल्ड एज क्लब का होगा गठन। जामताड़ा जिला अंतर्गत नाला प्रखंड सभागार में डीसी फैज अक अहमद मुमताज ने विभिन्न गांवों से आए बुजुर्गों के साथ बैठक की। इस दौरान डीसी ने बुजुर्गों के साथ प्रस्तावित ओल्ड एज क्लब के बारे में चर्चा की। उन्होंने कहा कि बहुत सारे बुजुर्ग व्यक्ति अपने आप को एकाकीपन महसूस करते हैं, इसलिए बुजुर्गों को इस एकाकीपन जीवन से उबारने के लिए जल्द ओल्ड एज क्लब का गठन किया जा रहा है।
गुमला जिले में हर 200 व्यक्ति में एक मिर्गी बीमारी से ग्रसित। 17 नवंबर को राष्ट्रीय मिर्गी दिवस है, यानी मिर्गी बीमारी के बारे में लोगों को अधिक से अधिक जागरूक करने का दिन। बता दें, गुमला जिले में सरकारी आंकड़े के अनुसार जिले में 1500 मिर्गी मरीज हैं, जबकि सैकड़ों मरीज निजी क्लिनिक या वैद्य के पास इलाज कराते हैं। गुमला सदर हॉस्पिटल के उपाधीक्षक डॉक्टर अनंत किशोर उरांव ने कहा कि मिर्गी मानव के दिमाग से संबंधित रोग है। यह रोग केमिकल इनवाइलेंस से होता है। इसका इलाज सदर हॉस्पिटल में नहीं बल्कि जिला मानसिक स्वास्थ्य केंद्र में मानसिक चिकित्सक द्वारा किया जाता है। पूर्वी सिंहभूम जिले में स्वास्थ्य विभाग में 206 लोगों की होगी बहाली। पूर्वी सिंहभूम जिले में राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत कॉन्ट्रैक्ट पर 206 लोगों की बहाली होगी। इसमें staff nurse, ANM, GNM, data manager, पोषण सलाहकार, फार्मासिस्ट, डेंटिस्ट, नेत्र सहायक सहित अन्य पदों के लिए आवेदन मांगे गए हैं। इच्छुक उम्मीदवार आगामी 27 नवंबर 2021 तक रजिस्टर्ड पोस्ट से अपना आवेदन सिविल सर्जन को भेज सकते हैं। बता दें, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत पूर्वी सिंहभूम जिले में कॉन्ट्रैक्ट पर 206 लोगों की बहाली होगी। पंचायत चुनाव की घोषणा जनवरी के पहले हफ्ते में। झारखंड के अल्पसंख्यक कल्याण व खेल मंत्री हफीजुल हसन अंसारी ने जनवरी के पहले हफ्ते में पंचायत चुनाव होने की बात कही है। राज्य में पंचायत चुनाव को लेकर सरकार ने तैयारी कर ली है। झारखंड स्थापना दिवस समारोह में भाग लेने गिरिडीह आए मंत्री श्री हफीजुल ने परिसदन में पत्रकारों से यह बातें कही। श्री हफीजुल ने कहा कि कोरोना वायरस संक्रमण के कारण राज्य में विकास के कई कार्य रुके थे, लेकिन कोरोना वायरस संक्रमण पर काफ़ी हद तक काबू पाने के बाद से राज्य में विकास कार्य तेजी गति से होने लगे हैं। जेपीएससी मेंस के लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू। झारखंड लोक सेवा आयोग की सातवीं संयुक्त सिविल सेवा मुख्य परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया मंगलवार से शुरू हो गई। ऑनलाइन आवेदन 15 दिसंबर तक भरे जाएंगे। आयोग ने पहले ही ऑनलाइन फॉर्म भरने को लेकर विस्तृत दिशा निर्देश जारी कर दिया था। बता दें कि प्रारंभिक परीक्षा में सफल घोषित बयालीस सौ तिरानवे अभ्यर्थी मुख्य परीक्षा में शामिल होने के लिए ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे। झारखंड में कोरोना के 21 नए मरीज मिले हैं, वहीं 14 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं, जबकि एक मरीज की मौत भी हुई है। भारत में 9,999 नए केस मिले हैं, जबकि 11,942 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं।